नमस्कार बच्चों। बच्चों आज इस वीडियो में हम लोग सातवीं कक्षा संस्कृत का एक क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं। ये केंद्रीय विद्यालय का लास्ट ईयर का पेपर है आपका, और संस्कृत के पेपर में बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है, किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, बुक से क्या प्रिपेयर करें, क्योंकि स्टोरी आप पूरा पढ़ेंगे, क्वेश्चन आंसर्स याद करने हैं या नहीं। मैं आपको अभी एक पेपर दिखा देती हूँ पिछले साल का, आपको एक आइडिया ज़रूर हो जाएगा किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है। पाठ के पीछे के प्रश्न आपको बिल्कुल याद नहीं करने हैं, ग्रामर आपकी होनी चाहिए, प्रश्नोत्तर इसमें नहीं आते हैं जैसे इंग्लिश और हिंदी में आते हैं। खैर, और दूसरी बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जो संस्कृत का पेपर होता है आपका स्कूल में, उसमें आपको आंसर क्वेश्चन पेपर में ही लिख के सबमिट करने होते हैं, तो आपको किसी लास्ट ईयर के बच्चे के पास संस्कृत का पेपर मिलेगा भी नहीं। तो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, अगर कोई बच्चा नया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, पहले बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि अगली बार कोई वीडियो आती है तो वो मिस ना हो आपसे। ओके, सबसे पहले अपठित अवबोधनम। अब मैं बता दूं, मेरे को जितनी संस्कृत आती है मैं हेल्प करूंगी आपके इनके आंसर्स ढूंढने में, कोई मिस्टेक हो जाए तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि संस्कृत मेरा भी सब्जेक्ट नहीं है, बट जितना मुझे आता है उतना मैं आपको बता दूंगी। चलिए, पहला अपठित अवबोधनम मतलब ये अनसीन पैसेज है आपका, बाहर से आया होगा। निम्नलिखितम, नीचे जो लिखा हुआ अनुच्छेद है, पठित्वा उसको पढ़कर प्रदत्त प्रश्नानाम, जो दिए हुए प्रश्न है, उत्तराणि लिखत, उनके उत्तर आपको लिखने हैं। ओके, व्याघ्र है अस्माकं राष्ट्र पशु अस्ति, व्याघ्र हमारा राष्ट्र पशु है। व्याघ्र अर्थात बाघ। अयम अतीव मनोहर है, ये बहुत ही मनोहर है, देखने में बहुत सुंदर है। अस्य शरीरे, इसके शरीर पर पीत है कृष्ण है, पीली और काली वर्ण की, वर्ण मतलब होता है रंग की, पंक्तियां जो धारियां हैं, निरंतराम शोभनते, वो हमेशा ही शोभा देती है। कदाचित अस्यम, कभी एक समय था जब अयम सघनेषु वनेषु, ये बहुत घने वनों में निर्भयम विहरंती, इसमें निर्भीक होके बिना डर के विहार करते थे, घूमते थे। हंते साम प्रत्यम व्याघ्राणाम संख्या अति अल्पः, अत्यल्प मतलब अल्प मतलब होता है कम, जैसे कहते हैं ना अल्प आहार करना चाहिए, कम खाना चाहिए, अति अल्प जाता है। लेकिन आजकल जो है व्याघ्रों की संख्या बहुत कम होती जा रही है। व्याघ्र जातिम सर्वनाशात रक्षितुम, व्याघ्र की जाति पूरी तरीके से खत्म ना हो जाए, बिल्कुल नाश ना हो जाए इनका, इसकी रक्षा के लिए वन पर्यावरण मंत्रालय है, वन पर्यावरण मंत्रालय ने अनेकान उपायना करोति, बहुत सारे उपाय वो कर रही है। परम सर्वे प्रयत्ना प्रयत्ना, लेकिन सभी जो प्रयत्न है निष्फला भवन्ति, सभी प्रयत्न इनके निष्फल हो रहे हैं। कारणम किम, कारण क्या है? केशाचितम धूर्तानाम, कुछ जो धूर्त है, धूर्त बोलते हैं मूर्खों को, बेवकूफ लोग जो है, लोभ है, उनके लोभ से, उनके लालच से, वा वनानाम छेदनम, वो वनों को क्या कर रहे हैं, उनका छेदन कर रहे हैं, उनको काट रहे हैं। अस्माकम वन संपत्ति रक्षित्वा, हमें वन संपत्ति की रक्षा करनी है। देशस्य राष्ट्र पशु च अपि रक्षणीय, और देश के राष्ट्र पशु की भी रक्षा करनी है।
जब आपको अपठित गद्यांश आता है पहले एक बार उसको पढ़ लीजिए, भले ही आपको सभी कुछ समझ में ना आए लेकिन थोड़ा कोशिश करिए समझने की, जितना भी आप समझ सकते हैं आपको कोर ज़रूर समझ में आ जाएगा कि ये कहना क्या चाह रहा है। उसके बाद प्रश्न पढ़ के आंसर्स ढूंढिए। ऐसा देखा गया जनरली आप हिंदी इंग्लिश में भी ऐसा ही करते हैं, आप इसको तो पढ़ते ही नहीं है, यहाँ पर जाते हैं वर्ड टू वर्ड मैच करते हैं ऊपर और फिर यहाँ पर एज इट इज़ आंसर लिख देते हैं। वो सही तरीका नहीं है, बाद में प्रॉब्लम होगी आपको अगर आप इस तरीके से इसको प्रैक्टिस करते हैं। चलिए एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर देना है। अस्माकम राष्ट्र पशु कहा, हमारा राष्ट्र पशु कौन है, पहली इसमें इसका आंसर है व्याघ्र अस्माकम राष्ट्र पशु अस्ति, यानी कि क्योंकि एक ही पद में देना है मतलब एक ही उसमें देना है, तो आप यहाँ पर व्याघ्र ही लिख देंगे बस। आगे व्याघ्रम रक्षितुम का उपायनम करोति, व्याघ्र की रक्षा के लिए कौन है जो उपाय कर रहा है, तो वन पर्यावरण मंत्रालय है। नेक्स्ट इज केशाम संख्याम अत्यल्पा जाता, किसकी संख्या अति अल्प हो रही है, बहुत कम हो रही है, तो व्याघ्र की संख्या बहुत कम हो रही है व्याघ्रों की, तो यहाँ पर आप वो लिख देंगे व्याघ्र। अगला है अस्माकम का रक्षित्वा, हमें किसकी रक्षा करनी है, तो अस्माकम वन संपत्ति रक्षित्वा, रक्षित्व्या, यानी कि वन संपत्ति लिखेंगे आप क्योंकि एक उसमें देना है वन संपत्ति, जो भी लिखा हुआ है जैसे भी। आगे है आपका एक वाक्य में उत्तर देना है, वन पर्यावरण मंत्रालय किमर्थम उपाय करोति, वन पर्यावरण मंत्रालय किसके लिए उपाय कर रही है, तो व्याघ्र जाति सर्वनाशात रक्षितुम वन पर्यावरण मंत्रालय अनेकायाम उपायनम करोति। वन जो जाति है व्याघ्र की उसकी रक्षा करने के लिए, उसका पूरी तरीके से वो ख़त्म ना हो जाए, इससे उसकी रक्षा करने के लिए वो अनेक उपाय कर रही है, तो ये पूरा आप लिख देना फर्स्ट का आंसर। आगे है व्याघ्र जाति विनाशस्य कारणम किम, व्याघ्र जाति का कारण क्या है खत्म होने का, तो यहाँ पर बताया हुआ आपको कारणम किम, केशाचितम, कुछ धूर्त जो है उनके लोभ से जो पेड़ है वो कट रहे हैं। आगे है भाषा के कुछ प्रश्न। रक्षितुम पदे कहा प्रत्यय रक्षित, रक्षितुम जो आपका पद है इसमें प्रत्यय क्या है, तुम पे जो खत्म होते हैं उसमें तुमुन प्रत्यय होता है, रक्षा आपका शब्द है रक्षा करना और तुमुन प्रत्यय है। अनुच्छेदात एकम अव्यय पद चित्वा लिखत, अव्यय पद वो होते हैं जो कि सेंटेंस के साथ बदलते नहीं है, जैसे और, और आपने कभी औरों ऐसा कुछ नहीं देखा होगा, ये वही रहता है। जैसे मैं बात करूं शेर की, तो शेर जंगल का राजा है, शेरों की संख्या कम हो रही है, है ना, तो यहाँ पर शेरों हो गया, मतलब ये चेंज हो गया। लेकिन अव्यय पद में ऐसा नहीं होता, वो जो है वही रहते हैं। तो इसमें अव्यय पद चापी हो सकता है, च अपी, ये हमेशा यही रहते हैं, च का चा या चौ या अपी का कुछ और चेंज नहीं होता। वा भी एक है, परम भी है आपका, तो जो भी आप अव्यय पद लिखना चाहे यहाँ पर एक अव्यय पद आप लिख सकते हैं, चापी लिख दीजिए। ओके, आगे है आपका रचनात्मक लेखनम। मंजूषा को, मंजूषानी पदानी, मंजूषा में जो आपको शब्द दिए गए इनको इस्तेमाल करके आपको पांच वाक्य लिखने हैं। शब्द देख लेते हैं। छात्रा, शिक्षिका, शिक्षिका, बस यानम, बस का जो बस, बस जो है उसके लिए है ये। विद्यालय से गच्छति मतलब जाना, वृक्षा प्रसन्ना खुश, संति है गृहम स्यूतः धारयन्ति। तो कहने का मतलब है आपको आपके विद्यालय के ऊपर एक तरीके से पांच लाइनें लिखनी है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप एक एक वर्ड यहीं से ही उठाएंगे तभी सेंटेंस बनाएंगे, वो बनेगा भी नहीं। आपको एक दो वर्ड यहाँ से हेल्प ले लेनी है बस मंजूषा से। मंजूषा होता है जो बॉक्स आपको दिया रहता है, हेल्पिंग बॉक्स। तो आप लिखेंगे मम, ये वैसे भी आपको आ जाता है विद्यालय के बारे में पांच वाक्य लिखने को। मम विद्यालय से, मेरे विद्यालय का नाम, मम विद्यालयस्य नाम, क्या नाम है? केंद्रीय विद्यालय अस्ति, केंद्रीय विद्यालय है। सेकंड, मेरे विद्यालय में पुस्तकालय है, सो विद्यालय, मम विद्यालय एकः, मैं थोड़ा ऐसे ही लिख देती हूँ, आप उसमें लिख लेना, पुस्तकालय है अस्ति। उसके बाद मम विद्यालये, विद्यालये मेरे विद्यालय में बस यानम कितने हैं, मान लीजिए पाँच है, पंच बस यानम, बस यानम स्कूल की बस भी तो होती है ना, अस्ति, मेरे स्कूल में पांच जो है वो बस यान भी है। मम विद्यालय एक है प्रयोगशाला अस्ति, पुस्तकालय की जगह प्रयोगशाला है, लैब है मेरे विद्यालय में। मेरे विद्यालय में जो है द्वि शिक्षिका, नहीं सॉरी, मान लीजिए दश शिक्षिका एंड द्वादश शिक्षकः अस्ति, दस फीमेल टीचर और द्वादश मतलब कि बारह जो है वो फीमेल शिक्षिका है। मम विद्यालय अनेकाः छात्राः पठन्ति, बहुत सारे छात्र जो है पढ़ते हैं। अहम प्रातःकाले विद्यालय गच्छतः है या फिर वयम, हम सब प्रातःकाले विद्यालय गच्छन्ति। ओके, मम विद्यालय अनेकाः वृक्षाः सन्ति, मेरे विद्यालय में बहुत सारे जो है वृक्ष है। बस ये कुछ इस तरीके से आप सेंटेंस इनसे बना देंगे, पांच ही सेंटेंस बनाने हैं। आगे है चित्रम दृष्ट्वा, चित्र को देखकर मंजूषात पदानि प्रयुज्य प्रयुज्य वाक्यानि रचयत। मंजूषा में जो शब्द दिए गए उनसे उनको चुनकर वाक्य लिखिए। प्रदत्त चित्रम, ये जो चित्र दिया गया है किस चीज़ का है, ये है उपवनस्य अस्ति। उपवनस्य अस्ति मतलब ये चित्र जो है उपवन का है, बहुत सारे पेड़ आपको दिख रहे हैं, बंदर यहाँ पर दिख रहा है। नेक्स्ट is उपवने फल युक्तः अनेके, उपवन में फल से युक्त अनेक क्या है, वृक्ष है। फल से युक्त लड़की की किताब या फिर खग तो नहीं होंगे, तो यहाँ पर आप लिखेंगे वृक्षः, वृक्षः। अगला है वृक्षा नाम, वृक्ष के ऊपरी, वृक्ष के ऊपर अनेके डैश उपविष्टा संति, बहुत सारे ये बैठे हुए हैं। तो वृक्ष के ऊपर कौन बैठते हैं, खगा।
पक्षी बोलते हैं खग को। वृक्षस्य अधः, वृक्ष के नीचे, अधः मतलब है नीचे, एकः एक डैश उपविष्टा अस्ति, एक ये भी बैठी है, तो कौन बैठी है? बालिका। तो यहाँ पर आप बालिका फिल कर देंगे। आखिरी है बालिका हस्ते, बालक, बालिका के हाथ में एक है डैश, एक क्या है? तो बालक, बालिका के हाथ में एक है पुस्तकम अस्ति, क्योंकि किताब है। तो इस तरीके से आप इनको फिल कर देंगे थोड़ा बहुत समझ के। आगे संधि विच्छेद है आपका, अद्य प्लस अपि, ये हो जाएगा अद्यपि। Dash plus dash is summer स्मरणार्थम, तो ये हो जाएगा स्मरण प्लस अर्थम। नेक्स्ट है इति अस्मिन, ये हो जाएगा इत्यास्मिन, इत्यास्मिन, संधि करना और संधि विच्छेद करना। डैश प्लस डैश तस्वेव, ये हो जाएगा ते प्लस स्ववेव। ओके, तो ये आप हमारी संधि विच्छेद होगी। अब है अव्यय पदम चित्वा, इन अव्यय पद को चुनकर वाक्यानि पूरियत, वाक्यों को पूरा करो। राम कृष्ण, राम कृष्ण च, च मतलब होता है और, तथा मतलब वैसा, माँ मतलब नहीं, परितः मतलब चारों तरफ। तो राम और कृष्ण होगा, यहाँ पर च आ जाएगा। ध्यान रखना राम कृष्ण च में राम और कृष्ण बोला जाता है, मतलब च की जो है वो हिंदी में हम पहले बोलते हैं और लेकिन इंग्लिश में बाद में और लिखा जाता है। अगर मैं कहूँ सीता और गीता तो आप हिंदी में लिखेंगे सीता गीता, संस्कृत में लिखेंगे माफ़ करिए च, सीता और गीता और पहले नहीं बाद में लिखा जाएगा। तो यहाँ पर च आएगा, राम और श्याम। यथा कोकिला डैश काक है, जैसी कोकिला वैसा काक, वैसा कौवा, तो तथा काक है। चा हो गया, तथा हो गया। चिंता डैश कुरु, चिंता मत करो, चिंता माँ कुरु। विद्यालय से डैश वृक्षा संति, विद्यालय के कहाँ पर वृक्ष है? चारों तरफ, तो परितः। ओके, इस तरीके से आपको ये यहाँ पर फिल करने हैं। अगर आपको थोड़े बहुत वर्ड का मतलब भी पता है तो ये हो जाएगा। विलोम पदानी चित्वा लिखत, विलोम पद बहुत आसान आते हैं संस्कृत में। अपकार है का उपकार है हो जाएगा, कनिष्ठ मतलब छोटा इसका वरिष्ठ हो जाएगा, ये मंजूषा है यहाँ पर आपका, और खिन्न, खिन्न का प्रसन्न हो जाएगा। आगे है पर्याय पदानी चित्वा लिखत, ये जो पर्याय पद है इन, इनका मतलब पर्यायवाची लिखना है। रवि, रवि सूर्य का होता है, यहाँ पर सूर्य आप लिख देंगे। घोटक, घोटक हम लोग घोड़े को बोलते हैं, अश्व भी घोड़े को बोलते हैं, तो अश्व इसका एक जो है पर्यायवाची शब्द हो जाएगा अश्व। तोता शुक को बोलते हैं, शुक। फिर से मंजूषा को देख के लिखना है। अश्व, अश्व घोड़े क्या करते हैं? धावती दौड़ते हैं। गीता पत्र, गीता पत्र क्या लिखे? चलेगी तो नहीं, लिखेगी तो आलिखत। गजो, गज क्या करते हैं? चलते हैं, वो चलते हैं। नेक्स्ट है अंकाना कृते पदानी लिखत, इन अंक के लिए पद लिखिए कि हम क्या लिखते हैं। दश, इसको क्या लिखते हैं? दश। चौदह को हम लिखते हैं चतुर्दश।
ये नौ लिखा है ऐसे, नौ को हम लिखते हैं नव। हिंदी में जैसे आप लिखते हैं ऐसे वन लिखते हैं, ऐसे टू लिखते हैं, three, four, five, six, seven, eight, nine को ऐसे भी लिख देते हैं कई बार और ऐसे भी लिख देते हैं और दस, फिर तो उसके बाद ऐसे ही चलेंगे। आगे है पिबती प्लस इसमें, ये थोड़ी सी मिस्टेक है यहाँ पर, पिबती प्लस इसमें, गच्छति प्लस इसमें, इसमें जोड़ के क्या होगा, बराबर यहाँ होना चाहिए, उन्होंने प्लस उधर लगा दिए हैं। तो पिबती प्लस में होता है अपिबत। नेक्स्ट is गच्छति प्लस में अगच्छत, नदती प्लस में अनद्यत, भ्रमति प्लस में अभ्रमत, खादती प्लस में अखादत। ओके, ये आपकी ग्रामर का पोर्शन खत्म होता है। अब आगे है आपकी पठित अवबोधना, मतलब ये आपकी बुक से लिए गए हैं कुछ जो पैराग्राफ से मैं दिखा देती हूँ, उनको आप खुद कर लीजिएगा क्योंकि आपकी बुक के हैं ये। पढ़िए और उसके बाद प्रश्नों के उत्तर दीजिए जो नीचे दिए हुए हैं। ये पहला है, देख लीजिए पॉज करके आंसर्स देख लीजिए। उसके बाद श्लोक है नीचे, ये भी आपकी बुक का है जो सुभाषितानी में दिए रहते हैं आपके। उसके बाद एक नाटक का है, कहने का मतलब है तीन आपकी बुक से ये आएंगे पैराग्राफ्स, क्वेश्चन आंसर्स नहीं आएंगे। अगेन I am saying कि आपको सीधा प्रश्नों के उत्तर दे दिए कि लिखिए इनके आंसर। चलिए अब यहाँ से हम करते हैं रेखांकित तानी पदानी आर्ध्यत्यम प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखा रेखांकित पद जो है उनको हटा के आपको प्रश्नों का निर्माण करना है। पार्वती शिवम पति रूपेण इच्छति, पार्वती जो है वो शिव को अपने पति के रूप में चाहती थी, तो पार्वती किन को अपने पति के रूप में चाहती थी, तो आप लिखेंगे पार्वती किम पति रूपेण इच्छति। पार्वत्या माता मेना आसीत, पार्वती की माता मेना थी, तो किन की माता मेना थी ये ये पूछेंगे आप, तो कस्याः माता। शिव एव वटु आसीत, तो कहा एक वटु आसीत। मेना पर्वत्या सखी आसीत, मेना पर्वत्या की सखी थी, तो इसमें आप लिखेंगे का पार्वत्या सखी सखी आसीत, कौन थी पार्वती की सखी। प्रश्न बनाने मतलब आपको एकस्मिन वर्गे, एक वर्ग में सप्तदश मतलब सत्रह छात्र अपठत, सत्रह छात्र पढ़ते हैं, तो आप पूछेंगे एक वर्ग में एक सेक्शन में कितने छात्र पढ़ते हैं, तो इसमें आप लिखेंगे कति। ओके, आगे है आपके श्लोक, श्लोक आपको मैच करना और फिर मैचिंग के बाद नीचे लिखना है। ये भी आपके सुभाषितानी से लिए गए हैं। दाने तपसी शौर्य च विज्ञाने विनये नये क्षमा वशीकृति लोके क्षमया किम न साध्यते। क्षमा करने से क्या नहीं हो जाता है। मनुष्याणाम आलस्य महान रिपु, रिपु मतलब होता है दुश्मन, आलस्य मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है, ये भी उसमें लिखा होगा। उसके बाद मनसा कर्मणा वाचा शरीरस्थो सेवत सतता सदा। ओके, तो इस तरीके से आप मैच कर देंगे और फिर इनको नीचे लिख देंगे। आगे हैं आपके वाक्यांश मेलित्वा लिखत, वाक्यों को मेल करके आपको लिखना है। शरीरे दो हस्तो, शरीर में दो हाथ है तो यानी कि स्तः। धेवनम दुग्धम, धेवनम मतलब गाय जो है वो दुग्धम दूध क्या करती है, देती है, तो यानी कि ददंती। एकस्मिन वर्षे, एक वर्ष में षड ऋतु ऋतुएं भवन्ति मतलब छह ऋतुएं होती है। कृषिका अहर्निशम, कृषक जो है मतलब जो किसान है वो दिन रात क्या करते हैं, कृषि कर्माणि कुर्वन्ति, कृषि का काम करते हैं। तो इस तरीके से आप इनको मैच कर देंगे। उपयुक्त कथनानाम समक्षम आम, अनुपयुक्त कथनानाम समक्ष न इति लिखत, जो सही बात है उनके नीचे आम हाँ लिखिए और जो गलत है उनके सामने ना लिखिए। प्रातःकाले ईश्वर स्मृति, प्रातःकाले ईश्वर को स्मरण करना चाहिए आम। अनृतम बुरियात, बुरा बोलना चाहिए न। मनसा श्रेष्ठ जन्म सेवेत आम, बिल्कुल सेवा करनी चाहिए मन से। मित्रेण कलह कृत्वा, मित्रों के साथ कलह करके, कलेश करके जन्म सुखी भवती, लोग लोग जो है वो खुश होते हैं, सुखी रहते हैं, ना ऐसा नहीं है। तो बच्चों ये था आपका संस्कृत का पेपर पूरा। उम्मीद है जो जैसी आपने प्रिपरेशन की है उसके अकॉर्डिंग पेपर में क्वेश्चंस आए होंगे, काफ़ी सारे प्रश्न आपको आते होंगे। बाकी आप देख लीजिए, इसी तरीके से प्रिपरेशन कर लीजिए। जितने आपके बुक के पीछे कुछ प्रश्न निर्माण दिए हुए हैं या फिर जो आपके उसमें सुभाषितानी जो है वहाँ से एक प्रश्न ज़रूर आएगा, उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए। सो क्वेश्चन आंसर्स नहीं लर्न करने हैं आपको। Okay, so thank you so much for watching and wait for other videos to come.